और हिंदू हिंदू को ही क्यों सिर्फ कुरान से और मुसलमानों से मसला है? क्रिश्चियन को क्यों नहीं है यहाँ पे?
हम्म। असल में बहन, सारी दुनिया से इस्लाम को मसला है, आपको गलत पढ़ाया गया है। आपके बेसिक जो education है पाकिस्तान की, जहाँ से आपने तालीम हासिल की है, वहाँ से स्टार्ट से ही आपको गलत नॉलेज दी जाती है। रोज़ पाकिस्तान के अंदर नॉन मुस्लिम्स, हिंदू और क्रिश्चियनों को किस तरीके से कत्ल गारत किया जाता है उनका, ये बात किसी से छुपी नहीं है। जी सैदुल्ला हसन साहब, आवाज़ आ रही है मेरी?
जी सर, आ रही है।
जी आ रही है। आप तो मेरे ख्याल से ख़ातून लग रही हैं।
जी जी, खातून ही हूँ।
ओके, आप मोमिना हैं बहन?
जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह।
चलें, बड़ी खुशी की बात है। सबसे पहले तो आपका इस्तकबाल है।
जी शुक्रिया।
जी बताएं, क्या कहना चाहेंगे आप? हम्म।
तो मेरा सवाल है आपसे सर, काफिर जो है वो कुरान में भी सबको कहा गया है, तो फिर क्रिश्चियन लोगों को यहाँ पे मतलब बहुत सारे यहाँ पे मसाजिद है, मुसलमान है, तो इन लोगों को क्यों मतलब कुरान से और मुसलमानों से मतलब कोई मसला नहीं है? और हिंदू हिंदू को ही क्यों सिर्फ कुरान से और मुसलमानों से मसला है, क्रिश्चियन को क्यों नहीं है?
हम्म।
यहाँ पे बहुत सी मुसलमान है, मसाजिद है, कुरान, लेकिन सिर्फ हिंदुओं को ही क्यों कुरान से मसला है? मेरा यही सवाल है आप।
ओके। अ, जितना मैं आपकी बातचीत से मैंने अंदाज़ा लगाया है बहन, मुझे ऐसा लगता है कि आप आपका ताल्लुक पाकिस्तान से है, राइट?
जी जी। जी जी, हाँ, मैं पाकिस्तान से हूँ।
चलें, बड़ी बड़ी बेहतरीन चीज़ हो गई। आप ये कह रही हैं,
लेकिन मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रही ना, मैं यूरोप के ममालिक की बात कर रही हूँ ना।
नहीं वो न वो चले वो चले, कोई बात नहीं है।
जी
अ, मैंने तो आपका तारुफ के तौर पे पूछा, आपकी जो अ, आपका जो लहज़ा है बात करने का, गुफ्तगू करने का, वो pakistani है, इसलिए मैंने पूछा।
जी जी। हाँ हाँ, जी जी।
असल में असल में आप जो ये कह रही हैं कि क्यों क्रिश्चियन क्रिश्चियन को जो है अ, वो मुसलमान से और इस्लाम से मसला नहीं है, क्यों गैर मुस्लिमों को है?
ये कुरान से मतलब मसला नहीं। जी जी।
तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, दुनिया में किसी को भी इस्लाम से मसला नहीं है, बल्कि सारी दुनिया से इस्लाम को मसला है।
हम्म हम्म।
असल में बहन, सारी दुनिया से इस्लाम को मसला है, और जब सारी दुनिया से इस्लाम को मसला हुआ और उसने सारी दुनिया को परेशान करना शुरू किया, फिर सारी दुनिया को इस्लाम से मसला हो गया। ऐसा नहीं है कि सनातनियों को या हिंदुओं को इस्लाम से मसला है। ये ये आपको इन्फॉर्मेशन गलत दी गई है, आपको गलत पढ़ाया गया है। आपके बेसिक जो education है पाकिस्तान की, जहाँ से आपने तालीम हासिल की है, वहाँ से स्टार्ट से ही आपको गलत नॉलेज दी जाती है। क्योंकि इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि अगर हिंदुओं को या हिंदुस्तान को इस्लाम से मसला होता तो इस्लाम के मानने वाले इतनी बड़ी तादाद में आज हिंदुस्तान के अंदर नहीं होते। क्योंकि जिस वक्त मुसलमान इसलिए यानी कि अरबी लोगों ने यहाँ पर हिंदुस्तान में आकर के हमले किए और हुकूमतें की, उस वक्त मेजोरिटी में यहाँ हिंदू थे, लेकिन ये इतने सेक्युलर और इतने टॉलरेंट थे कि इन्होंने उसको भी यही समझा कि ये भी हमारे धर्म की तरह एक धर्म, एक मजहब है। ये भी जिसे हम अपने भगवान को मानते हैं, पूजते हैं, ये भी अपने खुदा को मानते हैं, अपने नबी को मानते हैं।
उन्होंने इनको रहने की जगह दी, अपने साथ मिलाया, अपनी मज़हब को फॉलो करने की इजाज़त दी। इवन दो आज हिंदुस्तान के अंदर इतनी मेजोरिटी हिंदुओं की होने के बाद भी और एक ऐसी पार्टी की सरकार होने के बाद भी जिसमें जो टोटल टोटल जो है नॉन मुस्लिम पार्टी है लगभग, उसके बाद भी आज भी हमारे भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है कि हर एक इंसान को उसका रिलीजन प्रैक्टिस करने, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने, उसके हिसाब से चलने की पूरी पूरी आज़ादी है। ये तो बात रही हमारे हिंदुस्तान की, जहाँ हिंदू मेजोरिटी में है। अब जरा बात करते हैं आपके पाकिस्तान के मुतालिक, जिसमें आपने क्लेम किया है कि क्रिश्चियन को प्रॉब्लम नहीं है इस्लाम से। पर मैं ये पूछना चाहता हूँ मेरी बहन कि इस्लाम को क्रिश्चियन से कितनी प्रॉब्लम है? हद से ज़्यादा। क्योंकि कितने ही ऐसे क्रिश्चियन हैं जो मुझे मैसेज करते हैं, मुझे ईमेल करते हैं यूरोपियन कंट्री से, और साथ ही साथ वो लोग जो है ये बताते हैं कि हम पाकिस्तानी लोग हैं, और उनके लहजे से लगता है कि जैसे वो सब शुरू में कॉल करते हैं मुझे, तो मैं डर जाता हूँ कि भाई किसी pakistani मुस्लिम ने मुझे कॉल तो नहीं कर दिया कहीं कत्ल की धमकी देने के लिए। लेकिन बताते हैं कि भाई मैं क्रिश्चियन हूँ, पाकिस्तान से मेरा ताल्लुक है, लेकिन मुझे अपना मुल्क छोड़ना पड़ा क्योंकि वहाँ के लोग मुझे कत्ल करना चाहते थे। आए दिन रोज पाकिस्तान के अंदर नॉन मुस्लिम्स, हिंदू और क्रिश्चियनों को किस तरीके से कत्ल गारत किया जाता है उनका, ये बात किसी से छुपी नहीं है। इवन खुद पाकिस्तान का सरकारी आंकड़ा ये कहता है कि हर साल, अभी सरकारी आंकड़ा बता रहा हूँ, तादाद उससे दो तीन गुना ज्यादा है, हर साल पाकिस्तान के अंदर एक हजार हिंदू बच्चियाँ मुसलमान बुजुर्गों से शादी करके इस्लाम को एक्सेप्ट करती हैं और अपने मजहब को पीछे छोड़ देती हैं और कन्वर्जन होता है उनका। और जब वो कोर्ट में जाते हैं उनकी फैमिली वाले, तो कोर्ट उनकी उन बच्चों को बुला करके उनसे गवाही लेती है, जिन बच्चों को पहले ही ये कह दिया जाता है कि अगर तुमने कोर्ट में हमारे खिलाफ गवाही दी तो तुम्हारे पूरे खानदान को हम खत्म कर देंगे, क्योंकि तुम लोग माइनॉरिटी में हो, छोटे से हो, हम तुम्हारा नामो निशान मिटा देंगे। वो बच्चा कह देती है कि मैंने अपनी मर्जी से इनसे शादी करके इस्लाम को कबूल किया है।
कोई भी आके हमारी बच्चियों को बारह बारह तेरह तेरह साल की बच्चियों को कोई भी हाथ से पकड़ के किडनैप करके उसकी रातों रात शादी करवा के फिर हमें दस्तावेज़ दिए जाते हैं कि आपकी बच्ची तेरह साल की नहीं, आपकी बच्ची तो पूरी अठारह साल की है और चालीस साल की पचास साल के बाबा से उसको प्यार हो गया था, जिसकी वजह से वो भाग के निकली है और उसने इस्लाम कबूल करके शादी कर ली है। ये हाल है हमारा।
ये आपके प्यारे पाकिस्तान के हालात हैं क्रिश्चियन और नॉन मुस्लिम के मुतालिक। और हमारे हिंदुस्तान के हालात ये हैं कि हमारे यहाँ एक नॉन मुस्लिम बहन नुपुर शर्मा सिर्फ वो हदीस बताती है जो हदीस आपकी तमाम किताबों के अंदर मौजूद है, सुनन नसाई के अंदर, सही मुस्लिम के अंदर, सही बुखारी के अंदर, सुनन अबी दाऊद के अंदर, मिशकात के अंदर। हजरत Aisha reported that messenger of Allah married me when I was six year old and consummated the marriage when I was nine year old.
बताती हैं खुद हज़रत हज़रत आयशा बता रही है कि आप जनाब रसूलुल्लाह ने मुझसे शादी की जब मैं छह साल की थी और मेरे साथ हम बिस्तरी की, यानी कि पहली रात गुजारी जब मैं नौ साल की थी। एक हमारे यहाँ एक हिंदू बहन सिर्फ़ इतनी ही बात टीवी पर बैठकर कह देती है कि आप, मैं कह दूँ आपके रसूलुल्लाह ने छह साल की बच्ची से शादी की तो उसके ऊपर तमाम हिंदुस्तान के मुसलमान रोड पर निकलते हैं और हमारे देश का सुप्रीम कोर्ट उसको गिल्टी देता, कहता है। उसको गिल्टी कहता है हमारे देश का सुप्रीम कोर्ट। हम अपने देश के सुप्रीम कोर्ट कानून व्यवस्था का सम्मान करते हैं, इज़्ज़त करते हैं, उसके फैसले का डिसीज़न का रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन ये हिंदुस्तान के हालात है जहाँ आप कह रहे हैं कि हिंदुओं को क्यों प्रॉब्लम है इस्लाम से।
तो दोस्तों, वीडियो में आपने आज एक पाकिस्तानी कन्या को सुना और ये पाकिस्तानी कन्या अभी पढ़ाई कर रही है, लेकिन आपने देखा कि इनके अंदर किस प्रकार हिंदुओं को लेकर जहर भरा गया है और हिंदुओं के खिलाफ भड़काया गया है। इसी से आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की एजुकेशन का स्तर कितना ऊँचा है। दोस्तों, इस पाकिस्तानी लड़की का मानना है कि केवल सनातनी ही इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं और उन्हें ही इस्लाम से प्रॉब्लम है। लेकिन दोस्तों, ये बिल्कुल भी सच नहीं है। आप जानते हैं कि भारत ही केवल एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर पच्चीस तीस करोड़ मुसलमान होते हुए भी माइनॉरिटी में है। लेकिन आपने देखा होगा कि किसी भी देश में ऐसा नहीं है कि इतनी ज़्यादा संख्या में मुस्लिम होते हुए भी उन्हें माइनॉरिटी का दर्जा दिया गया हो। केवल भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ पर यह संभव है। और अब इस पाकिस्तानी मैडम की इस बात पर भी ज़िक्र कर लेते हैं कि केवल हिंदुओं को ही इस्लाम या कुरान से नफरत है। दोस्तों, ये बात भी इस मैडम की बिल्कुल झूठ है क्योंकि सीरिया, ईरान, इराक, अफ़गानिस्तान जैसे देशों में आज के समय हिंदू नहीं है। वहाँ पर केवल मुस्लिम है और मुस्लिम होते हुए भी वो आपस में लड़ रहे हैं। तो दोस्तों, यदि हिंदुओं को ही मुसलमानों से प्रॉब्लम है तो फिर इन देशों में लड़ाई क्यों हो रही है और क्यों गृह युद्ध जैसे हालात बने हुए हैं? दोस्तों, इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि हिंदुओं को इस्लाम से दिक्कत नहीं है, लेकिन इस्लाम को पूरी दुनिया से प्रॉब्लम है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं मैडम के पाकिस्तान की। पाकिस्तान में मुस्लिम को ही केवल आला दर्जा का इंसान माना जाता है और ये भी सच है कि पाकिस्तान में दूसरे धर्म के लोगों को प्रताड़ित किया जाता है, चाहे वो गरीब हो या फिर अमीर। और इस बात का सबसे बड़ा उदाहरण दानिश कनेरिया है, जो कि सनातन धर्म से बिलोंग करते हैं और यही दानिश का सबसे बड़ा गुनाह था। और काफिर होने की वजह से ही शायद दानिश कनेरिया को सजा मिली। दोस्तों, दानिश कनेरिया के साथ पाकिस्तानी क्रिकेटर ऐसा व्यवहार करते थे कि मानो कि उनके कोई छुआछूत की बीमारी हो, उनके साथ कोई बैठकर खाना नहीं खाता था, उनके साथ कोई बातचीत नहीं करता था और उन्हें काफिर बोला जाता है। ये सब बातें दानिश कनेरिया ने टीवी पर आकर बहुत बार बताया है कि कैसे उन्हें पाकिस्तानी मुस्लिम क्रिकेटरों के द्वारा हरासमेंट किया जाता है। तो दोस्तों, ये पाकिस्तानियों की असली औकात है जो मैंने आपको दिखाई है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान में माइनॉरिटीज की। भारत के आज़ाद होने के बाद पाकिस्तान और भारत अलग अलग हो गए और उस समय पाकिस्तान में हिंदुओं की संख्या ज़्यादा थी, लेकिन अब वही संख्या दो परसेंट के करीब रह गई है क्योंकि पाकिस्तान में माइनॉरिटी के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है, चाहे वो हिंदू हो या फिर कोई अन्य धर्म का। और इन गैर मुस्लिम लोगों को पाकिस्तान में मारा काटा जाता है और इनकी आस्थाओं के साथ खिलवाड़ भी किया जाता है। जैसा कि आपने देखा कि बहुत से मंदिर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में ध्वस्त किए गए हैं। और दोस्तों, इन लोगों की इतनी ज़्यादा घटिया सोच है कि ये गैर मुस्लिम लोगों की बेटियों को भी नहीं छोड़ते, फोर्सफुली उनका कन्वर्जन किया जाता है और 12-12 साल की लड़कियों को पाकिस्तान में मजबूर करके 50 साल के मुस्लिम बुड्ढे के साथ विवाह कर दिया जाता है, जिससे कि गैर मुस्लिम लोगों में भी इस्लाम फैले। दोस्तों, पाकिस्तान में हर साल एक हज़ार से ज़्यादा गैर मुस्लिम लड़कियों का धर्म परिवर्तन करवाया जाता है। तो फिर इन लोगों का हिंदुओं के प्रति सवाल उठाना कहाँ तक जायज़ है, comment बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएँ। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे और भी भाई इस वीडियो को देख सके। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, राम राम।